SUBSCRIBE कीजिए defence squad channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट डिफेंस वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
How is the Josh? How is the Josh? So I, I will transfer my Josh to you.
Hello defence lovers, स्वागत है आपका DefenceGyaanSeries के फ्रेश एपिसोड में। जैसा कि आप सभी जानते होंगे कि सत्रह मार्च दो हज़ार उन्नीस की शाम को भारत के पूर्व रक्षा मंत्री और गोवा के मुख्यमंत्री श्री Manohar Parrikar जी का तिरसठ वर्ष की आयु में निधन हो गया है। श्री Manohar Parrikar जी काफी लंबे समय से pancreatic cancer से पीड़ित थे और इसी के चलते वे काफी बीमार थे और उनके निधन के साथ भारत ने न केवल एक ईमानदार और बेदाग छवि वाले नेता को खोया है, बल्कि एक सच्चे देशभक्त को भी खोया है। और श्री Manohar Parrikar जी भारत के उन चुनिंदा नेताओं में से एक थे जिनकी जितनी इज्जत उनकी पार्टी वाले लोग करते थे, उतनी इज्जत उनके अपोजिशन पार्टी के लोग भी करते थे। और वे देश के पहले ऐसे मुख्यमंत्री थे जिन्होंने आई I T Bombay से ग्रेजुएशन की थी। और उनके निधन पर आज पूरा देश श्री Manohar Parrikar जी को श्रद्धांजलि अर्पित कर रहा है और उनकी आत्मा की शांति के लिए प्रार्थना कर रहा है। और इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता है कि श्री Manohar Parrikar जी भारत के सबसे बेहतरीन रक्षा मंत्री में से एक हैं, क्योंकि इन्होंने अपने कार्यकाल के दौरान इंडियन आर्म फोर्सेस को मजबूत बनाने के लिए कई सारे अहम फैसले किए थे। और आज के एपिसोड में हम आपको रक्षा मंत्री के तौर पर श्री Manohar Parrikar जी द्वारा इंडियन डिफेंस सेक्टर में क्या क्या महत्वपूर्ण फैसले लिए गए हैं उनके बारे में बताने जा रहे हैं। और इनको जानने के बाद आपका श्री Manohar Parrikar जी के लिए सम्मान और भी बढ़ जाएगा। So without wasting any time, let's begin. Shri Manohar Parrikar ji Goa के पहले मुख्यमंत्री थे, लेकिन रक्षा मंत्री के तौर पर इनका कार्यकाल नौ नवंबर दो हज़ार चौदह में शुरू हुआ था, जो कि तेरह मार्च दो हज़ार सत्रह तक चला था। लेकिन इन्होंने अपने दो साल चार महीने के रक्षा मंत्री वाले कार्यकाल में इंडियन आर्म फोर्सेस की कार्यप्रणाली और सिकुड़ते हुए बजट के सामने इंडियन आर्म फोर्सेस के आधुनिकीकरण की चुनौतियों को बखूबी संभाला, जैसे कि वन रैंक वन पेंशन योजना को लागू करना। दो हज़ार पंद्रह में one rank one pension scheme को इम्प्लीमेंट करने का क्रेडिट किसी को जाता है तो वो जाएगा Manohar Parrikar जी को, क्योंकि इन्होंने अपने कार्यकाल में चार दशक से भी अधिक पुरानी इस मांग को मंजूर किया था और इस योजना से लगभग तीन मिलियन पूर्व सैनिक और उनकी विधवाओं को फायदा पहुंचा है। इसके अलावा इनके रक्षा मंत्री वाले कार्यकाल में इंडियन आर्म फोर्सेस के लिए कई मेजर डिफेंस डील साइन की गई थी, फिर चाहे छत्तीस राफेल फाइटर्स की डील हो, बाईस बोइंग अपाचे हेलीकॉप्टर्स की डील हो, पंद्रह चिनूक हेलीकॉप्टर्स की डील हो या फिर एक सौ पैंतालीस अल्ट्रालाइट होविट्जर एम ट्रिपल सेवन की डील हो, ये सारी प्रमुख डिफेंस डील इनके कार्यकाल के दौरान ही हुई हैं। और इनके कार्यकाल के दौरान ही डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल ने कई प्रमुख परियोजनाओं को मंजूरी दी थी, जैसे कि चार सौ बीस एयर डिफेंस गन्स की परियोजना, आठ सौ चौदह आर्टिलरी गन्स की परियोजना और एक सौ अठारह अर्जुन मार्क टू टैंक्स की परियोजना।
हालांकि bullet proof jackets, assault rifles से माइन स्वीपर्स, चॉपर्स और सबमरीन्स ये भी इनके कार्यकाल के दौरान डील साइन हुई थी, लेकिन इन डील्स में अभी भी कुछ महत्वपूर्ण अंतराल को संबोधित करने की जरूरत है। Manohar Parrikar जी के कार्यकाल के दौरान ही इंडियन आर्मी के स्पेशल फोर्सेस ने पी ओ के में जाकर सर्जिकल स्ट्राइक की थी, जिस पर उरी फिल्म भी बन चुकी है। रक्षा मंत्री के तौर पर Manohar Parrikar जी ने ही विमेन सोल्जर्स को भी कॉम्बैट रोल में शामिल करने के प्रस्ताव को शुरू किया था और इनके समय में ही सैनिक स्कूल के दरवाजे विमेन्स के लिए भी खुले थे। इंडियन आर्म फोर्सेस के प्रमोशन सिस्टम को ट्रांसपेरेंट रखने के लिए रक्षा मंत्री Manohar Parrikar जी ने एक कमेटी को स्थापित किया था, जिसका काम था इंडियन आर्म फोर्सेस के प्रमोशन सिस्टम को फेयर और ट्रांसपेरेंट रखना। और रक्षा मंत्री के तौर पर वे हमेशा इसी बात पर फोकस करते थे कि किस तरीके से डिफेंस बजट को अच्छे तरीके से यूटिलाइज किया जा सके और इंडियन मिलिट्री को और ज्यादा इफेक्टिव बनाया जा सके। और एक लीन और मीन मिलिट्री बनाने के लिए इन्होंने ग्यारह मेंबर के एक पैनल को भी अपॉइंट किया था। इनके कार्यकाल के दौरान ही अमेरिका के साथ काफी लंबे समय से पेंडिंग पड़े एक logistic exchange memorandum of agreement पर हस्ताक्षर हुए थे और ये उन तीन महत्वपूर्ण एग्रीमेंट्स में से एक है जो कि एक अधिक मजबूत रणनीतिक साझेदारी के लिए एक दशक पहले अमेरिका द्वारा प्रस्ताव किया गया था। रक्षा मंत्री के तौर पर वे हमेशा इस बात को सुनिश्चित करते थे कि इंडियन आर्म फोर्सेस में जाने कम से कम जाएं और तेरह जुलाई दो हज़ार अठारह को एक सेमिनार के दौरान कहा था कि हमें एक नई कॉन्सेप्ट को अपनाने की जरूरत है और वो ये है कि हमें अपनी जान देनी नहीं है बल्कि दुश्मन की जान लेनी है। और उनका कहना था कि उन्हें बहुत दुख होता है जब भी उनका कोई जवान शहीद होता है और इसीलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि हमें जान देने के बजाय दुश्मन की जान लेने वाले कॉन्सेप्ट पर काम करना चाहिए। और इस बात में कोई दो राय नहीं है कि श्री Manohar Parrikar जी हमारे देश के एक बेहद ही ईमानदार और सच्चे नेता थे, जिन्होंने अपने सारे कर्तव्यों को बखूबी निभाया है। तो हमारे आज के इस एपिसोड के लिए इतना ही। अगर इस वीडियो को लेकर आपका कोई सुझाव या सजेशंस हो तो उसे कमेंट सेक्शन में शेयर जरूर करें और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। और अगर आपने अभी तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें।